हेलो एवरीवन, मैं Mithun Singh स्वागत करता हूं आप सभी का। आशा करता हूं आप सभी बहुत अच्छे होंगे। आर्मी पब्लिक स्कूल के जीके जीएस एनसीईआरटी के बुक से revision class very first class है आज। आगे भी और भी क्लासेस आएगी, डिपेंड्स अपॉन योर रिएक्शन। ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को लाइक करें। एम करते हैं कि कम से कम 100 लाइक आ जाएगा तो मैं अगली वीडियो तुरंत डाल दूंगा। आप लोगों से रिक्वेस्ट है प्लीज़ 100 लाइक इसे ज़रूर कर दें। और मैं एक क्वेश्चन पूछ रहा हूं, इसका जवाब आप लोग नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर दीजिएगा। इंडिया के नए सीडीएस बन चुके हैं, उनका नाम आपको बताना है। रिसेंटली एक दो दिन पहले ही ये बने हैं, तो नीचे कमेंट करके आप इंडिया के नए सीडीएस का नाम बता दें। चलिए वेरी फर्स्ट क्वेश्चन के साथ हम लोग शुरुआत करेंगे। इन विच ईयर, देखिए क्वेश्चन थोड़ी सी मिस्टेक है, यहाँ पे ब्रिटिश नहीं होगा, ये होगा डेनिश। ये क्या होगा? Danish. Danish East India Company was formed. आपको बताना है कि डेनिश ईस्ट इंडिया कंपनी का फॉर्मेशन कब हुआ था। तो देखिए डेनिश से आपको पता चलना चाहिए कि इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा 1616, यानी कि ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। याद रखिएगा इस बात को, डेनिश का मतलब डेनमार्क से है। कहाँ से है? डेनमार्क से। और डेनमार्क की कैपिटल क्या है? डेनमार्क की जो कैपिटल है वह है कोपनहेगन। याद रखिएगा इस बात को भी कि यहाँ की कैपिटल क्या है? कोपनहेगन। और इस तरह के क्वेश्चन बार बार पूछे जाते हैं। एक और मैं ट्रिक आपको बता देना चाहता हूँ, पीडीएफ याद रखिएगा और थोड़ा सा इसमें मॉडिफाई करने की ज़रूरत पड़ेगी आपको। पीडीएफ एक स्पेस छोड़ करके आप पीडीएफ लिखना। देखिए पीडीएफ के पहले ई लगा देना, इससे आपको ना सीक्वेंस पता चलेगा कि कौन से कंट्री के लोग यहाँ पे आए थे कब कब। सबसे पहले पुर्तगालीज आए थे, फिर डेनिश लोग आए थे, इसके बाद ईस्ट इंडिया कंपनी यानी कि इंग्लिश लोग आए थे, और फ्रेंच यानी कि फ्रांस के लोग भी यहाँ पे आए थे, और सबसे लास्ट में पुर्तगालीज ही गए थे। सबसे पहले पुर्तगालीज आए, पुर्तगालीज गए। तो अगर इस सीक्वेंस को अगर पूरी तरह से अगर आप याद रखना चाहो तो इस तरह से याद रख सकते हो, P D E F P, यानी कि पुर्तगालीज आए, पुर्तगालीज गए। इस इस फार्मूला को आप लोग नीचे अपने नोटबुक में लिख लीजिएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर सेकंड की बात करते हैं। और ये जो मैंने आंसर बता ही दिया था आपको, ऑप्शन नंबर से इसका क्या होगा, करेक्ट होगा। एक और बात, वीडियो में आगे बढ़े उससे पहले आप लोगों को बता दूं, जिन लोगों ने नोट्स परचेस कर लिया है उन लोगों के लिए सूचना है, प्लीज़ current affairs आप लिख दें। आपको current affairs की जो भी पीडीएफ है वो अलग से एज ए कॉम्प्लीमेंट्री आपको दे दी जाएगी। पिछले चार पाँच महीने की current affairs की क्लासेस हो चुकी है, वो पीडीएफ आपको फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल करा दिया जाएगा। एक और बात, जिन लोगों ने नोट्स नहीं परचेस किया है और आखिरी महीने में इस तरह से आप प्रिपरेशन करना चाहते हो कि नोट्स से आपको बेनिफिट हो जाए और आप एग्जाम क्लियर कर पाओ। सिंस मैंने थ्री टाइम्स एग्जाम क्लियर किया है, आपके लिए ये बहुत बेनिफिट बेनिफिशियल होंगे, ये नोट्स फ्रूटफुल होंगे नोट्स।
आपको बता दूं इसके लिए आपको क्या करना होगा, 399 का एक छोटा सा अमाउंट आपको ट्रांसफर करना होगा। Your Mithun Singh at the rate Gmail dot com पर मेल कर लीजिए। इंस्टा पे मुझे फॉलो कर सकते हो at the rate I Mithun Singh. एक और बात मैं आपको बता दूं, अब बोलोगे कितनी बातें बता रहे हो, आपके काम की है इसीलिए। जिन्होंने नोट्स खुद से तैयार किया है, खुद से तैयारी कर रहे हैं डेडिकेशन के साथ, वो नोट्स परचेज ना करें, आप अपनी तैयारी के साथ जाएं। सिर्फ पैसे कमाने के लिए नोट्स लेने की ज़रूरत नहीं है मुझे। एक और बात, जिन्होंने तैयारी खुद से कर ली है, 100 रुपीज़ में वो प्रीवियस ईयर पेपर ले सकते हैं। चलिए, अब कोई व्यवधान नहीं आएगा, there is a no disturbance. अब हम लोग बिल्कुल क्वेश्चन पे ध्यान देंगे, there is a no ad. चलिए क्वेश्चन नंबर 2 के साथ बढ़ते हैं। Under which among of the following acts, आपको एक्ट्स के बारे में बात करनी है। Civil services started in India, यानी कि इंडिया में सिविल सर्विसेज की शुरुआत कब की गई थी, किस एक्ट के माध्यम से की गई थी। तो देखिए चार्टर एक्ट 1833 कहाँ पे है, ऑप्शन नंबर बी में, ये आपका करेक्ट होगा। ये तो पहली बात जान लीजिए। और सबसे पहले ओपन कंपटीशन, यानी कि सिविल सर्विसेज में ओपन कंपटीशन की बात किस एक्ट के द्वारा की गई थी, तो यह भी आपको याद रखना है। इसका आंसर अगर ये पूछता तो 1853 होता। प्लीज़ पेन पेपर पे नोट डाउन करते जाइए। हर जीके में, हर क्वेश्चन में ना आपको जो है 3 से 4 एडिशनल इन्फॉर्मेशन तो मिलेगा ही मिलेगा। चलिए एक और बात मैं आपको बता दूं, चलिए एक क्वेश्चन ही मैं पूछ लेता हूं। Father of, father of economics किन्हें कहा जाता है, नीचे कमेंट करके आप लोग बताइएगा। बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर थर्ड की ओर, यानी कि question number 3, who among the following is called the father of nation in India. Father of nation किसे कहा जाता है, तो देखिए फादर ऑफ नेशन कहा जाता है। देखिए यहाँ पे ऑप्शंस बहुत सारे हैं। फादर ऑफ नेशन में महात्मा गांधी, बिल्कुल सारे बच्चे बच्चे को याद है, तो ये आंसर तो आपका हो जाएगा Mahatma Gandhi. Father of nation किसे कहा जाता है, तो ये कहा जाता है महात्मा गांधी को। लेकिन एक और चीज़ मैं आपको बता दूं, राजा राम मोहन राय की अगर बात की जाएगी तो इन्होंने 1828 में जो है ब्रह्म समाज की स्थापना की थी। 1828 में ब्रह्म समाज की इन्होंने स्थापना की थी, एस्टेब्लिशमेंट किया था। इसको जरूर याद कर लीजिएगा, आपके काम की ये चीज़ रहने वाली है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट की ओर। Question number 4, which among the following viceroy's tenure, यानी कि उस वायसराय का टेन्योर आपको बताना है जिसमें साइमन कमीशन को अपॉइंट किया गया था इंडिया में, उस वायसराय का आपको नाम बता देना है। तो देखिए इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा इरविन। ये रहा option number B. Lord Irwin के समय में जो है इंडिया में वायसराय के टेन्योर में साइमन कमीशन को अपॉइंट किया गया था। और इरविन का अगर टेन्योर की बात की जाए तो 1926 से 31 तक था, याद रखिएगा 1926 से 1931 तक। और साइमन जो कमीशन था वो इंडिया में कब जो है लागू हो गया था, इस्टेब्लिश हो गया था, तो 1928 में। तो ये था क्वेश्चन एक्सप्लेन में। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ।
Who was the author of the book Plan India? देखिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इसका आंसर मैं आपको डायरेक्ट बताऊंगा और इससे कुछ जुड़ी हुई चीज़ें आपके सामने रखूंगा। एम विश्वेश्वरैया इसका राइट आंसर होगा। नीचे कमेंट करके आपको बताना है जवाहरलाल नेहरू के द्वारा, हमारे देश के फर्स्ट प्राइम मिनिस्टर के द्वारा कितनी किताबें लिखी गई थी, पहला क्वेश्चन नीचे कमेंट करके बताइएगा। दूसरा क्वेश्चन, जवाहरलाल नेहरू कितने ईयर्स तक हमारे प्राइम मिनिस्टर रहे थे, हमारे आपके हम सभी लोगों के लिए। तो राइट आंसर आपको मैंने बता दिया एम विश्वेश्वरैया, बहुत आसान था ये। और मैं कुछ चीज़ें बता देता हूँ। एम विश्वेश्वरैया ने ये बुक जो है ना प्लांट इंडिया 1934 में लिखा था। और याद रखिए एम विश्वेश्वरैया के याद में इनके, इनके मेमोरी को ताज़ा करने के लिए नेशनल इंजीनियरिंग डे मनाया जाता है। नेशनल इंजीनियरिंग डे जो है सेलिब्रेट किया जाता है। कब सेलिब्रेट किया जाता है ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है ना। ये सेलिब्रेट किया जाता है फिफ्टीन सितंबर को। कब किया जाता है? फिफ्टीन सितंबर को। याद रखिएगा, इतनी सारी चीज़ें आपको याद रखनी है। एक और बात मैं आपको बता दूं, भीमराव अंबेडकर को लेकर आपको बताना है इनके द्वारा लिखी गई कौन सी किताबें थी और भीमराव अंबेडकर ने हिंदू धर्म छोड़ने के बाद कौन से धर्म में अपने आप को कन्वर्ट किया था। क्वेश्चन आप लोगों के लिए है, प्लीज़ कमेंट बॉक्स में आंसर ज़रूर करें। लिखने से आप जो है चीज़ों को रिवाइज करते हो, लॉन्ग टर्म में आपको ये काम आएगा, तो प्लीज़ कमेंट ज़रूर करें। खुद की हेल्प करें, दूसरे की भी हेल्प करें आप, इसी बहाने दूसरे लोग भी राइट आंसर पढ़ पाएंगे। हम लोग बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर सिक्स की ओर। Who wrote the book how to pay for money? How to pay for money जो बुक है वो किसके द्वारा लिखी गई है? तो याद रखिएगा प्रोफेसर ये रहा, प्रोफेसर कांस के द्वारा ये बुक लिखी गई थी। अब आप बोलेंगे ये तो बड़ा ईजी है, ये यूके से थे, याद रखिएगा यूनाइटेड किंगडम से ये आते थे। ये तो हुआ सिंपल क्वेश्चन जो कि पूछेगा, इसका आंसर आप दे दोगे। इसमें देखिए एक और नाम आपको दिख रहा होगा ऑप्शन नंबर ए में, क्या है? अमर्त्य सेन। और अमर्त्य सेन जो है इंडिया में इनको नोबेल प्राइज़ मिला था फर्स्ट टाइम, याद रखिएगा इकोनॉमिक्स के फील्ड में इनको सबसे पहली बार नोबेल प्राइज़ मिला हुआ था। कब मिला था ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है, 1998 में, याद रखिएगा 1998 में। किसके लिए? वेलफेयर इकोनॉमिक्स के लिए। किसके लिए? वेलफेयर स्कीम के लिए इनको जो है, वेलफेयर इकोनॉमिक्स के लिए इनको जो है नोबेल प्राइज़ दिया गया था। चलिए इतनी बातें हो गई। एक और बात मैं आपको यहाँ से बता दूं, एडम स्मिथ यहाँ दिख रहा है ना, इनको बोला जाता है फादर ऑफ इकोनॉमिक्स। मैंने क्वेश्चन भी पूछा था पहले, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? Father of economics. और कार्ल मार्क्स यहाँ दिख रहा है ना आपको, कार्ल मार्क्स को क्या बोला जाता है? इन्हें बोला जाता है फादर ऑफ जो सोशल इकोनॉमिक्स होती है ना, कार्ल मार्क्स को सोशल इकोनॉमिक्स के लिए जो है फादर बोला जाता है। और कार्ल मार्क्स की दो बहुत फेमस किताबें हैं, याद रखिएगा, इनकी दो किताबें हमेशा एग्जाम में पूछा जाता है। एक तो है दास कैपिटल, याद रख लीजिएगा, पहला क्या है? दास कैपिटल। दूसरी बुक का नाम क्या है? पेन पेपर पे आप नोट डाउन जरूर कर लीजिएगा। ये जो दूसरा है वो क्या है? कम्युनिस्ट मैनिफेस्टो। कम्युनिस्ट मैनिफेस्टो याद रखिएगा, ये बुक हमेशा बार बार एग्जाम में पूछा जाता है। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर।
Which book is not written by Rabindranath Tagore? देखिए कहीं कहीं पे ठाकुर भी लिख देगा, याद रखिएगा रविंद्रनाथ टैगोर या ठाकुर एक ही पर्सनैलिटी है, एक ही पर्सोना के अलग अलग दो सरनेम हैं, लेकिन दोनों एक ही इंसान हैं। इनके द्वारा देखिए कौन कौन सी बुक लिखी गई है वो आप जान लीजिए। इनके द्वारा चित्रा भी लिखी गई थी, कोर्ट डांसर भी लिखा गया था और क्रिसेंट मून भी इन्हीं के द्वारा लिखी गई थी। और इसके द्वारा जो है एक और बात मैं आपको बता दूं, देखिए इंपॉर्टेंट बात, ऑप्शन नंबर जो है ये ये जो ऑप्शन नंबर बी है ना चिताम्बरा, इनके द्वारा नहीं लिखी गई थी, तो आंसर तो आपका यही होगा। कुछ और चीज़ें मैं आपको एक्सप्लेन करके बता देना चाहता हूँ। रविन्द्रनाथ टैगोर ना इंडिया के ही नहीं पूरे एशिया के फर्स्ट इंसान थे, फर्स्ट पर्सनैलिटी थे जिनको नोबेल प्राइज़ मिला हुआ था। नोबेल विनर जो थे ये वेरी फर्स्ट टाइम थे, ये तो आपको याद रखने वाली बात है। एक और एडिशनल इन्फॉर्मेशन मैं दे दूं, इनको नोबेल प्राइज़ 1913 में दिया गया था। कब दिया गया था? 1930 में लिटरेचर के लिए। चलिए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर एट की ओर। वेरी इंपॉर्टेंट, वेरी वेरी वो बोलते हैं ना, वो क्वेश्चन को टेढ़ा करके देना, यहाँ से आप देख सकते हो टफ क्वेश्चन ऐसे तैयार किए जाते हैं। अगस्त 2018 में सेवेंटी सिक्स एनिवर्सरी किस इंडियन फ्रीडम मूवमेंट की मनाई गई? सेवेंटी सिक्स एनिवर्सरी, अगर आपको याद है कौन सा मूवमेंट कब हुआ था तो आप इसका आंसर चुटकियों में दे पाओगे, लेकिन आपके लिए काम मैं इजी कर देता हूं। इसका राइट आंसर होगा क्विट इंडिया मूवमेंट, जो कि 1942 में किया गया था। अगर आप इसको 76 से ऐड कर दोगे ना तो आप यहाँ से देख पाओगे 2018 में जो है क्विट इंडिया मूवमेंट, यहाँ पे टी छूट गया है, ये जो है 76 ईयर इसको जो है सेलिब्रेट किया गया था। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, एसएससी में ये आया हुआ क्वेश्चन था, मैंने वहाँ से इसे पिक किया है, याद रखिएगा इसको। बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर नाइन की ओर, और देखिए आप लोगों के लिए मैं क्वेश्चन छोड़े जा रहा हूँ। मैं एक क्वेश्चन आपको और एडिशनल बता देता हूँ। दांडी मार्च 1913 में किया गया, 1917 में किया गया था, और जो बचे हुए मूवमेंट है उसके आंसर आप लोग नीचे कमेंट करके बताओगे। Question number nine, who started the Gandhian plan. देखिए जब भी गांधीयन की बात आएगी याद रखिएगा यहाँ पे रूरल एरिया यानी कि गाँवों के एरिया में जो है डेवलपमेंट की बात की जाएगी। रूरल डेवलपमेंट, ग्रामीण क्षेत्रों के डेवलपमेंट के लिए गांधी प्लान को लाया गया था। किसने लाया था? याद रखिएगा एम एन रॉय ने। किसने लाया था? एम एन रॉय ने। यानी कि ये सारे ऑप्शन क्या हो जाएंगे? इनकरेक्ट हो जाएंगे। एम एन रॉय ही आपका राइट आंसर हो जाएगा। Question number eleven, which Indian mass development began with famous Dandi March of Mahatma Gandhi. Mahatma Gandhi के द्वारा जो है, एक्चुअली क्वेश्चन नंबर टेन छूट गया, कोई बात नहीं, एक्चुअली ये क्वेश्चन नंबर टेन ही है, बट थोड़ी सी मिस हो गई, वेट मिनट।
चलो कोई बात नहीं, आज टेन तक ही कर देते हैं हम लोग, उसके बाद जो है आगे के क्लासेस में आगे की जो भी आपको जो है दिखेगा उसके आंसर आपको दी जाएगी। एक्चुअली वेट ए मिनट, मुझे समझ में आ गया मिस्टेक क्या है। किसने गांधीयन प्लान को स्टार्ट करा था? तो देखिए इसका जो राइट आंसर होगा ना वो एम एन रॉय नहीं होगा, तीनों में से कोई ऑप्शन नहीं होगा। इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा Narayan Agarwal. Narayan Agarwal is the right answer, इसलिए मुझे थोड़ी सी डिफिकल्टी आ गई थी। इसका जो राइट आंसर होगा नारायण अग्रवाल, जो कि none of the none of of above होगा, यानी कि ऑप्शन नंबर डी इसका क्या होगा, करेक्ट हो जाएगा। तो ये थी आज की जीके जीएस की रिवीजन एनसीईआरटी से। आगे और भी क्लासेस आती रहेगी, प्लीज़ कमेंट करें, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। धन्यवाद।